स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Vishesh4U में। प्रिय विद्यार्थियों, ccs university के सभी Regular, प्राइवेट और सेमेस्टर वाइज स्टूडेंट्स के लिए Back papar Examination form आ गए हैं। और अगर आप किसी सब्जेक्ट में फेल हो गए हैं या आपकी किसी सब्जेक्ट में बैक आ गई है तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट ccsuniversity.in पर जाकर अपना बैक पेपर के लिए एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप बैक पेपर के लिए एग्जामिनेशन फॉर्म किस प्रकार फिल कर सकते हैं। और फॉर्म भरते वक्त अगर आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म नहीं ओपन हो रहा है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कर सकते हैं, हम आपको जो भी अच्छा आंसर होगा वो देने का प्रयास करेंगे। प्रिय विद्यार्थियों, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको एम एस यूनिवर्सिटी व ccs university दोनों से रिलेटेड जानकारी समय पर मिलती रहे। तो चलिए जानते हैं कि आप Back papar Examination form किस प्रकार फिल कर सकते हैं।
Back papar examination form fill करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल सर्च इंजन में सर्च करना है सीसीएसयू वेब। जैसे ही आप सीसीएसयू वेब लिखकर गूगल सर्च इंजन में सर्च करते हैं तो जो पहला लिंक आएगा आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप दिए गए लिंक पर क्लिक करते हैं तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट ccsuniversity.in खुलकर आपके सामने आएगी। फिर आपको एग्जामिनेशन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप एग्जामिनेशन पर क्लिक करते हैं तो इसकी एग्जामिनेशन वेबसाइट खुलकर आपके सामने आएगी। फिर आपको फिल न्यू फॉर्म पर क्लिक करना है। जैसे ही आप फिल न्यू फॉर्म पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन खुलकर आएंगे, जिसमें पहला ऑप्शन है कि फर्स्ट सेमेस्टर को छोड़कर बाकी सभी यूजी और पीजी ओड सेमेस्टर यानी कि फिफ्थ, थर्ड, सेवन्थ, इन सभी सेमेस्टर के अगर आप एग्जामिनेशन फॉर्म यानी कि बैक पेपर भरना चाहते हैं तो आप फर्स्ट पर क्लिक करोगे। उसके बाद दूसरा ऑप्शन है यूजी पीजी इवन सेमेस्टर, यानी कि अगर आप दूसरे, चौथे, छठे या फिर आठवें सेमेस्टर की के लिए बैक या एक्स भरना चाहते हैं तो आप दूसरे नंबर पर क्लिक करोगे। उसके बाद तीसरा ऑप्शन है UG slash PG yearly private back exam form, यानी कि अगर आप किसी अंडर ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट के स्टूडेंट है, प्राइवेट स्टूडेंट है, तो आप अपनी बैक भरना चाहते हैं तो आप थर्ड नंबर पर क्लिक करोगे। और इसमें फोर्थ ऑप्शन है यूजी ईयरली बैक पेपर, यानी कि अगर आप किसी अंडर ग्रेजुएट कोर्स के स्टूडेंट हैं, Regular स्टूडेंट है, तो आप फोर्थ नंबर पर क्लिक करोगे। जैसे कि मैं फोर्थ नंबर पर क्लिक करता हूँ और उसके बाद अपना यूजी मेंस Regular सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद हमें अपना कोर्स सेलेक्ट करना है जिस कोर्स के लिए आपको बैक फॉर्म भरना है। फिर आपको अपना रोल नंबर या इनरोलमेंट नंबर सर्च करना है जो भी आपके पास हो। इसके बाद आपको अपना रोल नंबर या इनरोलमेंट नंबर टाइप करना है। फिर इसके बाद अपनी माता या पिता का नाम लिखना है और अपना एडमिशन ईयर सेलेक्ट करना है जिस साल आपका एडमिशन हुआ है। फिर आपको एक कैप्चा कोड फिल कर कर सर्च पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सर्च पर क्लिक करते हैं तो आपका रजिस्ट्रेशन फार्म खुल जाएगा।
आप अपनी डिटेल्स चेक कर सकते हैं। अगर आपकी डिटेल्स सही पाई जाती है तो आप प्रोसीड टू रजिस्ट्रेशन फार्म पर क्लिक कर सकते हैं। जैसे आप प्रोसीड टू रजिस्ट्रेशन फार्म पर क्लिक करते हैं तो आपका जो रजिस्ट्रेशन फार्म है वो टोटली खुल जाएगा। इसमें आपको सभी डिटेल ऑलरेडी फिल आएगी। कुछ डिटेल्स इसमें भरनी होती है, जैसे कि जेंडर, कैटेगरी, सब कैटेगरी और डोमिसाइल स्टेट, रिलीजन। इसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे की ओर आना है और अपना एड्रेस फिल करना है। हाउस नंबर अगर आपके पास है तो ठीक, अदरवाइज इसमें आप जीरो वन भी लिख सकते हैं। विलेज या सिटी, अपने गांव या शहर का नाम, उसके बाद अपना स्टेट, डिस्ट्रिक्ट और अपना पिन कोड। इसके बाद आपको अपना mobile number, email ID, medium, medium में आपको वो सिलेक्ट करना है जिस मीडियम में आप अपना एग्ज़ाम देना चाहते हैं, हिंदी या इंग्लिश। इसके बाद आधार नंबर, फिर इसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे की ओर आना है और आपको वो सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है जिसमें आप बैक देना चाहते हैं, यानी कि जिसमें आप फेल हो गए हैं या आपकी बैक आ गई है। आपको वो सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेने हैं। जैसे कि केमिस्ट्री के मेरे तीन पेपर है, हालांकि इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पास आउट हूँ, इसलिए मैं दो सब्जेक्ट सेलेक्ट करूँगा, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री और फिजिकल केमिस्ट्री। इसके बाद अगर कोई फाउंडेशन कोर्स है और उसमें आपकी बैक आ गई है या आपका क्लियर नहीं है तो आप उस पर भी टिक लगा सकते हैं। जैसे कि मेरा जीरो तेरह में बैक है, मैंने इस पर भी टिक लगा दिया। इसके बाद स्क्रॉल डाउन करके आपको नीचे की ओर आना है और आपके मैक्सिमम मार्क्स लिख देने हैं, जितने भी आपके नंबर है मैक्सिमम और जितने आपके आए हुए हैं। इसके बाद आपको अपना फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है। इसके बाद जो भी यहाँ पर कैप्चा कोड दिया होगा आपको वो फिल करना है और सेव फार्म पर क्लिक करना है। जैसे आप सेव फार्म पर क्लिक करते हैं तो आपका रजिस्ट्रेशन फार्म फिल हो जाएगा। इसके बाद आपको पेमेंट काटनी है। जब तक पेमेंट आप फार्म की नहीं काटोगे तब तक आपका फार्म कंप्लीट नहीं माना जाएगा, तो आपको इसकी पेमेंट कर देनी है। आप पे नाउ पर क्लिक करके अपने फार्म की एग्जामिनेशन फ़ी पे कर सकते हैं किसी डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड या यूपीआई के थ्रू। पेमेंट करने के बाद आपका फार्म कंप्लीट हो जाएगा। फिर आपको इसका प्रिंट आउट निकालना है। प्रिंट आउट निकालने के लिए आपको यहाँ पर अपना फार्म नंबर फिल करना है, फिर कैप्चा कोड फिल करना है और सर्च पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको डाउनलोड फार्म पर क्लिक करना है और अपना प्रिंट आउट प्रिंट कर लेना है। इसके बाद आपको अपनी पेमेंट स्लिप निकालनी है। पेमेंट स्लिप निकालने के लिए आपको फाइंड या व्यू स्लैश प्रिंट पे फार्म पर क्लिक करना है और अपना फार्म नंबर डालकर आपको अपनी पेमेंट स्लिप प्रिंट कर लेनी है। इसके बाद आपको अपना रजिस्ट्रेशन फार्म, पेमेंट स्लिप और जो लास्ट ईयर का या बैक का आपका रिज़ल्ट है और आपका आधार कार्ड, ये सब अटैच करके आपको कॉलेज में जमा कर देना है।
प्रिय विद्यार्थियों, अगर आपको फार्म भरते वक्त किसी भी कॉलम के बारे में कुछ पूछना है या कोई त्रुटि आ रही है आपके सामने फार्म भरते वक्त, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कर सकते हैं, हम आपको अच्छे से अच्छा आंसर प्रोवाइड करेंगे। So dear students, thanks for watching. We will meet you on next video with next topic. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, thank you so much.